कपड़े उठाते, रोटी बनाते, पिज़्ज़ा खाते या फिर रास्ते में चलते। हमारे पैर की हालत ये से ये, हाथ की हालत ये से ये हो जाता है। हे एवरीवन तो ये है twitty आप और मैं हूँ आपके साथ। तो हम आज गंभीर समस्या को ठीक करेंगे और देखेंगे कि कैसे कुमड़ो विच इज़ कॉल्ड पम्पकिन और लाउ which is called bottle gourd इसके साथ हम कैसे अपने टैन जो हमारे पैरों, हाथों और गले, पैर कहाँ कहाँ पड़े होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इसको हटाना। तो हम शुरुआत करेंगे पम्पकिन और बॉटल ग्राउंड के साथ। मैंने यहाँ पे इतना इतना लिया है which is quite same quantity तो इसको आपको क्या करना है, ये अभी मैंने फ्रीज़ किया हुआ था क्योंकि ये लेफ़्ट ओवर था। तो इसको मैं छोटे छोटे पीसेस में काट लूँगी और इसको क्या करना है, हमें ब्लेंड करना है एक लेमन के साथ। मेरे पास लेमन यहाँ पे था नहीं, मैंने उसको डायरेक्ट थोड़ी देर बाद उसमें डाल लिया था। तो ब्लेंडर में इसको आप ले लो, इसको छोटे छोटे टुकड़ा कर लो और इसको ब्लेंड कर लो। और उसके बाद ये बन गया है मिक्सचर और ये पूरा जूस टप है, मगर इसमें थोड़ा सा पल्प है, इसलिए ये थोड़ा आपको गाढ़ा लग रहा होगा। पर ये सब कुछ समेत हम इसको एक कांच के जार में रख देंगे और इसको हमेशा फ्रिज में फ्रीज़ करके, यानी जो फ्रीज़र है, लाइक जिसमें आइस जमता है, उसमें आप इसको रख दें। तो आपको जब भी ये ज़रूरत पड़े आप थोड़ा सा निकालो और इसको यूज़ करो। इसको आप कैसे यूज़ करना है मैं बताऊँ। इसको हमेशा हल्का सा ल्यूकवार्म कर लीजिए। तो डबल बॉइलिंग मेथड पे आपको जितना भी ज़रूरत हो वो उतना आप लगा के इसको डबल बॉईल कर लो और ब्रश की मदद से या फिर कॉटन की मदद से। कॉटन में थोड़ा वेस्टेज होता है तो try to use a brush. तो ब्रश की मदद से आपका अफेक्टेड जो एरिया है उस पर लगा लो। अब मैं बताऊँ पम्पकिन के बेनिफिट्स। फर्स्ट, पम्पकिन में विटामिन सी और ई भरपूर होती है। ये स्किन ग्लो का ही कंपाउंड होता है, ये आपकी स्किन की ग्लोइंगनेस बढ़ा देती है। और इसमें क्योंकि लेमन है, लेमन ब्लीचिंग इफ़ेक्ट देती है, लेमन brightening इफ़ेक्ट देती है, तो जो टैंड एरिया है उसको वो ख़त्म करती है। और बॉटल ग्राउंड यानी कि लौकी, बॉटल ग्राउंड क्या करता है, बॉटल ग्राउंड में रिंकल फ्री करने का आपकी स्किन का बेनिफिट है। आप कहीं भी जाके या फिर गूगल में ही जाके पढ़ के देख लो। आ, बहुत से लोग लौकी का जूस पीते हैं। मुझे तो लौकी का जूस पसंद नहीं और ना ही मैंने कभी ट्राई किया है। तो मैं उसको ऐसे लगा लेती हूँ। इन तीनों का mixture works wonderful on your skin. तो मैं यहाँ पे क्या कर रही हूँ, मैं यहाँ इस पे थोड़ा सा बेसन लगा के, जैसे आप उपटन लगाते हो, बेसन इस पे छिड़क के अपने हैंड्स को अच्छे से रगड़ रगड़ के इसको छुड़ा लूँगी। तो उससे क्या होता है, जितना भी डर्ट होता है वो वहाँ से निकल जाता है और साथ में जो जूस है उसके बेनिफिट्स आपको मिलते ही हैं। अब मैं आपको बताऊँ आप इसको कितने दिन यूज़ कर सकते हो वीक में। आप इसको थ्री डेज़ यूज़ कर सकते हो, मोर देन थ्री डेज़ ज़रूरत नहीं है, थ्री डेज़ is enough. और अगर आप बेसन भी लगाते हो सिर्फ अपने बॉडी पे तो वो चार दिन से ज़्यादा नहीं लगाना चाहिए, हर दिन कुछ नहीं लगाना चाहिए। Every day try to do anything else. तो ये थ्री डेज़ वीक में इनफ होता है। तो फिर आप आ, अगर ज़्यादा बेसन यूज़ नहीं कर सकते तो उसको सूखने दें। और यहाँ पे ये सेकंड डे का है, आप देख सकते हो फ़र्क। और आ, मेरे लेग्स पे भी टैनिंग हो जाता है क्योंकि मैं चप्पल पहनती हूँ और चप्पल का जो सुंदर सा प्रिंट आउट है या टैटू है वो मेरे लेग्स पे बन जाता है। So I try to use this not every day but at least three और four days in the week. और ये वन वीक के बाद है, आप अगर अच्छे से देखो तो लाइटिंग का थोड़ा इशू है, मगर एक लाइन आपको बने दिखेगी कि
बिल्कुल वन वीक के बाद आपको ऐसा इफ़ेक्ट आएगा कि अगर आप ऐसा मेरे तरह टेस्ट करो कि यहाँ पे जो डार्क एरिया है, ऐसा लग रहा है कि मैंने वहाँ पे नहीं नहाया और <laughs> जो brightening एरिया है मैंने सिर्फ वहीं पे नहाया है। क्योंकि टैन होने में इतना वक्त लगता है लगता है तो उस एरिया को ब्राइट करने में भी उतना ही वक्त लगता है। It took me two weeks so all the best all the best. अगर आप ट्राई करोगे और इसके और रेगुलर होगे तो it hundred percent will give you result. Thank you.